Hello friends, welcome to my channel and good morning. आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको MS Word के होम टैब के जो आगे के ऑप्शन जो रह गए थे उनको करवाने जा रही हूँ। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएँ। इससे क्या होगा कि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Let's start the video. आओ हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे आप देख सकते हैं मैंने कंप्यूटर की स्क्रीन पे दो पैराग्राफ टाइप कर रखे हैं और एक पैराग्राफ पे मैंने फॉर्मेटिंग कर रखी है। तो इस फॉर्मेटिंग को हमने डिलीट करना है या क्लियर करना है तो हम कैसे करेंगे? तो सबसे पहले हमने क्या करना है, पैराग्राफ को सिलेक्ट करना है। उसके बाद हमने यहाँ पे जाना है। ये तो हमारा क्लियर फॉर्मेटिंग का ऑप्शन था। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि मेरी फॉर्मेटिंग क्लियर हो गई है। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं पैराग्राफ के हेडिंग की तरफ। जो पैराग्राफ है तो पैराग्राफ में हम बुलेट लगा सकते हैं, नंबरिंग लगा सकते हैं, अलाइनमेंट दे सकते हैं। तो बुलेट यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बुलेट्स है हमारी, तो आप बुलेट यहाँ से यूज कर सकते हैं, जो भी बुलेट आपको चाहिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी बुलेट लग चुकी है। अगर आपने न्यू बुलेट डिफाइन करनी है तो यहाँ पे जाना है आपने डिफाइन न्यू बुलेट पे। तो उसके बाद आप एक डायलॉग बॉक्स क्या होता है आपका अपेयर होता है, उसके में आपको तीन चीज़ें मिलती है, सिंबल, पिक्चर एंड फाउंट। तो उसमें से जो भी आप सिंबल बनाना चाहते हैं वो आप देख सकते हैं, जो भी आप बुलेट बनाना चाहते हैं। तो मैं सिंबल पे क्लिक करती हूँ तो यहाँ पे जो भी सिंबल आपने लेना है वो ले सकते हो। मैंने यहाँ पे ये वाला सिंबल ले लेती हूँ, एरो वाला। एरो वाला सिंबल जैसे लूँगी ओके, उसके बाद हमने ओके कर देना। अगेन आप देख सकते हो कि मेरा जो बुलेट वो क्या हो गया, चेंज हो गया है। इसी तरह आप नंबरिंग लगा सक दे सकते हो या फिर मल्टीपल लेवल की नंबरिंग दे सकते हो यहाँ से, जो भी आपको अच्छा लगे। उसके बाद हम बढ़ते हैं अलाइनमेंट की तरफ। जो अलाइन, ये हमारी लेफ्ट अलाइन होती है, इसका मतलब कि हमारा जो पैराग्राफ है लेफ्ट से हमारा टाइप होगा। उसके बाद हमारी आती है सेंटर अलाइनमेंट, इसकी जो शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस ई होती है और लेफ्ट की कंट्रोल प्लस एल। उसके बाद जो हमारी अलाइनमेंट आती है वो होती है राइट अलाइन। तो आप देख सकते हो कि मेरा जो राइट साइड से क्या हो गया, पैराग्राफ की लाइनें क्या हो गई, इक्वल हो गई हैं। उसके बाद जो हम आगे बढ़ते हैं तो ये आती है हमारी जस्टिफाई अलाइन। जस्टिफाई अलाइन में क्या होता है, हमारी इसमें सारी ही लाइन इक्वल्स होती है लेफ्ट टू राइट, सिर्फ लास्ट लाइन को छोड़कर। तो ये हमारी जस्टिफाई अलाइन होती है। जस्टिफाई अलाइन की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस जे। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, ये हमारे इडेंट होते हैं। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं रूलर पे जो आपको ये दो पॉइंट दिख रहे हैं, इनको हम इडेंट बोलते हैं, हैंगिंग इडेंट। तो आप इनको इंक्रीज कर सकते हो। ये वाला जो पॉइंट है सेकंड नंबर वाला, ये है इंक्रीज इडेंट। तो आप देख सकते हो कि मेरा पैराग्राफ जो है वो इंक्रीज इडेंट हो रहा है, मतलब हमारा इडेंट जो है वो इंक्रीज हो रहा है, आगे की तरफ बढ़ रहा है। ये होता है डिक्रीज इडेंट, जो हमारा जो इडेंट है वो बैक हो रहा है। उसके बाद हमारा ऑप्शन आता है लाइन स्पेसिंग का। पैराग्राफ की लाइन स्पेसिंग को हमने कम ज़्यादा करना है। तो सबसे पहले उसके लिए हमें क्या करना है, पैराग्राफ को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे आपने क्या करना है, जो भी लाइन का आप देना चाहते हैं स्पेसिंग वो आप ले सकते हो, या फिर पैराग्राफ में स्पेस ऐड करना चाहते हो वो कर सकते हैं, या रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ आप यूज़ कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें जो होती हैं हमें डॉक्यूमेंट बनाने में बहुत मदद करती हैं। इससे क्या होता है कि हमें पेज की सेटिंग मतलब करने या फिर पैराग्राफ की सेटिंग करने में बहुत मदद मिलती है। उसके बाद हमारा अगला आता है फुलफिल का ऑप्शन या शेडिंग का ऑप्शन। तो आप यहाँ पे अपने पैराग्राफ को शेडिंग दे सकते हैं। उसके बाद जो हमारा ऑप्शन होते हैं ये है हमारा बॉर्डर का। तो आप यहाँ पे top bottom border, top border, left right अलग अलग करके दे सकते हैं, या तो फिर आप ऑल बॉर्डर लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हो कि मेरा जो है वो बॉर्डर लग गया पैराग्राफ के चारों तरफ। उसके बाद हमारा ऑप्शन जो आता है ये है हमारा ऑप्शन पैराग्राफ के मतलब है शॉर्ट। इसका मतलब है कि हमने पैराग्राफ को असेंडिंग ऑर्डर में लेना है या डिसेंडिंग ऑर्डर में लेना है। असेंडिंग ऑर्डर का मतलब होता है कि हमारा जो पैराग्राफ है वो ए टू जेड चलेंगे या टू डिसेंडिंग ऑर्डर का मतलब है हमारा पैराग्राफ जेड टू ए चलेंगे, मतलब जो ए वाले कैरेक्टर होंगे सबसे पहले स्टार्ट होंगे और जेड वाले बाद में आएंगे असेंडिंग ऑर्डर में। और डिसेंडिंग ऑर्डर में जेड वाले जो कैरेक्टर से स्टार्ट होगा, अल्फाबेट से स्टार्ट होगा, वो पहले आएगा और ए वाले के बाद में आएंगे, ए वाले बाद में आएंगे। तो ये थे हमारे पैराग्राफ में शॉर्ट टेक्स्ट को करने की ट्रिक्स। अब हम आगे बढ़ते हैं। ये हमारे स्टाइल्स होते हैं, जैसे हेडिंग दे सकते हो आप, टाइटल दे सकते हो, ये हमारे सारे स्टाइल्स हैं। जो भी स्टाइल आप लेना चाहते हो यहाँ से देख सकते हो आपके स्टाइल क्या हो रहे हैं, चेंज हो रहे हैं। यहाँ से आप स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं, जैसे स्टाइल सेट, स्टाइल सेट करना हो तो यहाँ पे जो भी स्टाइल आपको चाहिए वो आप ले सकते हैं। उसके बाद हमारा आता है कलर। आप कलर भी चेंज कर सकते हैं। जैसे आप कलर चेंज करते हैं तो आप देख सकते हैं जो हमारे यहाँ स्टाइल है वहाँ पे जो हेडिंग बने हुए हैं उनका कलर क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। मैं और कलर करके दिखाती हूँ आपको, जैसे ये ले लो तो देखो मेरा ग्रीन कलर हो गया। तो ये थे हमारा पैराग्राफ और स्टाइल। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं फाइंड की तरफ और रिप्लेस की तरफ। फाइंड और रिप्लेस, फाइंड में क्या होता है कि हमने कोई वर्ड ढूंढना होता है, जो भी आप वर्ड ढूंढना चाहते हो। जैसे मैंने यहाँ पे, आप सबसे पहले मैं फाइंड पे क्लिक करती हूँ, मुझे फाइंड में you word ढूंढना है तो फाइंड नेक्स्ट करूँगी। तो जहाँ भी यू होगा हमारा वो क्या होगा, हाईलाइट होता चला जाएगा। आप देख रहे हैं कि मेरा जो वर्ड है यूज हो वो क्या हो रहा है, हाईलाइट हो रहा है। इसको आप जितने भी you word होंगे वो क्या हो गया आपके हाईलाइट होते चले जाएंगे। उसका नेक्स्ट ऑप्शन आता है हमारा रिप्लेस। रिप्लेस में होता है हमारे वर्ड जो होते हैं रिप्लेस हो जाते हैं। जैसे फाइंड में तो हमने वो वर्ड लिखना है जिसको हमने रिप्लेस करना है, और किसके साथ रिप्लेस करना है वो वर्ड हमने रिप्लेस में लिखना है। इसके बाद हमने रिप्लेस ऑल कर देना। तो आप देख सकते हो कि जहाँ जहाँ पे मेरा you word type था वहाँ सारी जगह वी हो गया है। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। उसके बाद रिप्लेस में ही हमने आगे का ऑप्शन होता है गो टू का ऑप्शन। गो टू में क्या होता है कि हम कौन सी लाइन पे जाना चाहते हैं। जैसे यहाँ पे आप लाइन नंबरिंग दे सकते हैं, या कोई बुक मार्क पे जाना है, कमेंट पे जाना है, या पेज नंबर पे जाना है, या किसी सेक्शन पे जाना है, तो वो आपने पेज नंबर आपने या फिर लाइन नंबर आपने ऐड करना है। तो जैसे मैंने यहाँ पे थ्री कर दिया। थ्री लिखने के बाद हमने गो टू पे क्लिक किया। गो टू पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि मेरा जो कर्सर है वो ऑटोमेटिकली लाइन नंबर थ्री पे पहुंच गया है। उसके बाद हमारा ऑप्शन होता है सिलेक्ट। तो सिलेक्ट करने तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं अपने पैराग्राफ को।
या फिर आप कंट्रोल के साथ ए भी प्रेस कर सकते हैं। कंट्रोल के साथ ए प्रेस करने से क्या होता है कि हमारे जितना भी आपने टाइप किया वो सारा ही क्या हो जाता है, सिलेक्ट हो जाता है। तो ये मेरे होम टैब की जो ऑप्शन रह गए थे वो वीडियो है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएँ और मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें।